इस वज़़ा से पुरुस होते हैं गंजापन और बाल ज़़ने का सिकार, इन साथ घरे लोगने इस खोग को अपना कर दोबरा उगाए बाल, जानने के लिए वीडियो को अंतक देखे, दोस्तों अभी तक आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्सक आते हैं, लेकिन ये बात भी उतनी ही सही है कि महलाव के पिक्षा पुरुस ही गंजापन का सिकार होते हैं, एक उम्र के बाद ज्याजातर पुरुसों के बाल गिरने लगते हैं, कुछ लोगों का तो इसकेल भी दिखाई देने लगते हैं, बालों को अगना हर्मोनल बदला के बारे में, पुरुसों के बाल ज्ढ़ने का कारण, दोस्तों आम तोर पर 30 साल की उम्र के बाद पुरुसों के बाल ज्ढ़ने लगते हैं, कई बाद तो 50 के उम्र आते याते से ज्यादा बाल ज्ढ़ जाते हैं, और स्किल्प दिखने लगता है, यह पुरुसों में इड्रोष्टेरोन बालों को पतला कमजूर कर देता है जिसकी वजा से बाल जड़ने लगते हैं ये एशायम अम तोर पर अनवांसिक होते हिस कि ज्दातर पुरसों पर्चया होती है आये जानते हैं पुर्चयों के से भी आपकी समस्या दूर हो जाएगी प्याज करस हफते में कम सकम दो बार जरूर लगाए हरा धनिया भी बाल उगाने में मदद कर सकता है इसके लिए सीर में जहां से बाल धर रहे हैं वहां पर धनिया की पती को पीश कर पेश्ट लगाए खाने में लहसुन का ज्यादा से इस्तिमाल करें इससे बाल धरना बंद हो जाएगा नीम की पती और अवले का चुर्ण भी फैदे मंद होता है इसके लिए बस आप अपनी नीम की कुछ पतियों और अवले के चुर्ण को पानी में डाल कर उबाले जब पानी ठंडा हो जाए तो इससे सीर को धोए ऐसा हफत वीडियो को जादा से जादा से सेर करें वीडियो को लाइक करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ